आप सबी जानते हैं कि घर के अंदर 4 सदर से नॉमिनेटेड है रुबीना, अभिना, अली और जास्मिन लेकिन ये बात जानकर आप काफी शौक्ट हो जाएंगे कि ये पूरा वोटिंग ट्रेंड राहूल वैद्दे फैंस ने बदल दिया है जी हाँ आखिर ऐसा क्या गिया है राहूल वैद्दे फैंस ने कि पूरा का पूरा वोटिंग ट्रेंड जो है इतना इंफलूंस हो गया और इतना जादा उसमें चेंजेस आ गए मैं हीना कुमावत फिल्मिंडो पर आपको बताऊंगी रुबीना का अपना फैंडम है और रुबीना जो है नमबर वन पर है लेकिन बहुत सारे लोग जो है इस बात को लेकर सर्प्राइज है कि जास्मिन की जगा अभिनव नमबर दो पर कैसे है और इस बात का पूरा क्रैडिर जाता है राहुल वैद्धे फैंस को, कैसे मैं आपको बताती हूँ, और पहले मैं आपको बता देती हूँ, तीसे नमबर पर अली है और चौते नमबर पर जास्मेंट, और जास्मेंट का इतना बड़ा फैंडम होने के बाउजूद वो बॉटम में कैसे है, इसके लिए भी राहूल वेद्दे फेन्स जम्मेदार है पहले में बात करूँगी अभिनव जो लई दो đến पर नमबब तीन पर अली को राहूल वेद्दे फेन्स हैं कुछ फेन्स हैं जिनको लगता है कि अली को घर मेरेना चाहिए क्योंकि वो राहूल का दोस्त है तो कुछ लोग जो हैं अभिनव को सपोर्ट कर रहे हैं राहुल वैद्दे फैंस और कुछ अली को भी बोट कर रहे हैं तो ऐसे में जास्मिन की फैंडम उनको ही कर रही है रुभीना की उनको कर रही है तो बहुत जरूरी होता है जब आप नॉमिनेशन में आ जाते हैं तो बाकी दूसरा फैंडम क्या आपको सपोर्ट करता है नहीं करता ऐसे में अभी राहुल वैदे फैंस जो है वो ये चाते हैं कि अली गोनी अलिमिनेट हो जाएं ये बात में पहने से बोलती हैं कि अली जो है राहुल को ओअप ज्छाईडव करते हैं और अली की बात में आकर एपने गेम घराभ करते हैं उधिए उसके जयो राहुल का भी ऑग्या fertigato कुछ फैंस चाहते हैं कि अली और राउन की दोस्ती बनी रहे लेकिन गेम पॉइंट ऑफ यू से मुझे भी लगता है कि राउन को अकेले खेलना चाहिए तो कुछ फैंस इसी सोच से जो है सहमत है और वो अली को नहीं अभिनम को सपोर्ट करें ताकि अभिनम उपर जाए और अली बॉटम में आ जाए ताकि अली निकल जाए लेकिन कुछ लोग है वो अली को कर रहे हैं लेकिन ऐसे में रुबिना का फैंडम अपने आप में अगर मैं कहूं तो बहुत ही ताकतवर है और वो नमबर वन पर है जास्मिन अभी बॉटम में है तो इस पूरे जो वोटिं के साथ रहना चाहिए या फिर अभिनव को घर में रहे तो चलेगा लेकिन अली जो है वो राहुल के गेम को इंफ्रूंस करता है आप क्या सोचते हैं कमेंट जरूर कीजेगा